कैसे हो बच्चों? हिंदी की क्लास में Orbis School की तरफ से आपका फिर से स्वागत है। आज हम नया व्यंजन सीखेंगे। नए व्यंजन का नाम है व्यंजन त। व्यंजन त सीखने के लिए आज हम व्यंजन त की एक कविता सुनेंगे और वो कविता में जो भी शब्द उपयोग किए हैं वो शब्दों को ध्यान से सुनेंगे। त की कविता। त से होता है तरबूज, बाहर से हरा अंदर से लाल। त से तितली प्यारी प्यारी, दिल को लगती न्यारी न्यारी। पंख है उसके रंग बिरंगी, फूलों के संग लहराती, फूलों के संग लहराती। त से तोता हरा हरा, खाता मिर्ची तीखी तीखी। त से तोता हरा हरा, खाता मिर्ची तीखी तीखी। त से तकिया नरम नरम और त से तबला बाजे ढम ढम, बाजे ढम ढम। त से तराजू, त से तौलिया और त से होता है तालाब, त से होता है तालाब। त से तलवार बड़ी बड़ी, त से तलवार बड़ी बड़ी, रक्षा के लिए तैयार खड़ी। और त से होता है तरुण। ये लड़का है, उसका नाम है तरुण और तरुण अभ्यास कर रहा है, वो भी व्यंजन त पढ़ रहा है। तरुण त से तरबूज, त से तितली, त से तोता और त से तौलिया पढ़ रहा है। और वो त से तलवार, त से तालाब और त से तबला भी पढ़ रहा है और वो पढ़ रहा है त से तराजू। मुझे आशा है बच्चों आपको तरुण के जैसे व्यंजन त अच्छे से समझ में आया होगा। अभी हम देखेंगे व्यंजन त लिखते कैसे है। व्यंजन त लिखने के लिए आपको कौन सी बुक चाहिए? सही बताया, my skill book. My skill book में पेज नंबर 51 खोल के उसमें लेफ्ट साइड कॉर्नर में ऐसे हम आज का डेट लिखेंगे, 4 8 20. Now the month has changed. The month has changed. It is 8th month, that is August month has started and the date is 4. Now we'll see how to write व्यंजन त। अभी देखेंगे हम व्यंजन त लिखते कैसे हैं। व्यंजन त लिखने के लिए पहली लाइन से तीसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन बनाना है। और एक बार प्रैक्टिस करेंगे। पहली लाइन और तीसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन बनाना है।
उसके बाद में दूसरी लाइन से थोड़ा सा ऊपर हमको स्लीपिंग लाइन बनानी है। बच्चों ध्यान रहे, उसके थोड़ा सा ऊपर, फिर वहाँ से थोड़ा सा टर्न होके ऐसे छोटा सा स्लांटिंग लाइन बनाना है जो तीसरी लाइन को टच करेगा। ये हो गया आपका व्यंजन त, त से तलवार। और एक बार लिखेंगे, पहली लाइन से तीसरी लाइन के बीच में स्टैंडिंग लाइन, सीधा लाइन, दूसरी लाइन के थोड़ा सा ऊपर, ध्यान रहे दूसरी लाइन के ऊपर नहीं बनानी है स्लीपिंग लाइन, उसके थोड़ा सा ऊपर उसकी ही लाइन में छोटा सा स्लीपिंग लाइन बनाना है। फिर टर्न लेके स्लांटिंग लाइन बनानी है जो तीसरी लाइन को टच करेगी, थोड़ा अंदर की तरफ, और उसके ऊपर स्लीपिंग लाइन बनाना ना भूलें। हिंदी में हमको हमेशा याद रखना है, हमारा राइटिंग ख़त्म होने के बाद में उसके ऊपर लाइन ड्रॉ करनी है। ये हो गया आपका ट्रेसिंग प्रैक्टिस। आपको ये दोनों लाइन में ट्रेसिंग करनी है। उसके बाद में विदाउट ट्रेसिंग will write. पहली लाइन पे आप क्या करोगे, पेंसिल रखोगे और पहली लाइन और तीसरी लाइन के बीच में एक सीधी लाइन बनाओगे, और दूसरी लाइन पे बनाओगे स्लीपिंग लाइन, नो, थोड़ा सा ऊपर स्लीपिंग लाइन बनाना है, थोड़ा सा ऊपर, फिर थोड़ा सा ऐसे टर्न कर्व बना के स्लांटिंग लाइन बनानी है थोड़ी अंदर की तरफ, और sleeping line on the first line. ये हो गया आपका त से तलवार, त से तराजू। और एक बार लिखेंगे, पहली लाइन और तीसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन, स्टैंडिंग लाइन, दूसरी लाइन के थोड़ा सा ऊपर स्लीपिंग लाइन, वो छोटा होना है, बहुत बड़ा नहीं बनाना है। फिर थोड़ा सा टर्न लेके कर्व बना के स्लांटिंग लाइन जो अंदर की तरफ जाके तीसरी लाइन को टच करेगी, और sleeping line on the first line. ये हो गया आपका त से तलवार, त से तरबूज, त से तितली, त से तराजू, त से तबला। जब भी आप लिखते हो ये सभी व्यंजन आपको उसके चित्रों को याद करके बनाना है। जो जो भी टीचर ने आपको सिखाए हैं चित्र, वो चित्रों को बोलना है। जैसे कि त से तराजू, फिर दूसरी बार लिखो तो बोलो आप त से तरबूज, तीसरी बार लिखो बोलो त से तितली। वैसे बच्चों आपको ये पूरा पेज राइटिंग प्रैक्टिस करनी है और अच्छे से लिखना है। मुझे आशा है आपको व्यंजन त कैसे लिखना है अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।